नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ambroxol syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ambroxol syrup को कैसे लेना चाहिए और ambroxol syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि ambroxol syrup को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ambroxol syrup का उपयोग बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। ambroxol syrup बलगम को पतला करती है और फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है। एम्ब्रोक्सोल एक सॉल्ट नेम है। ambroxol syrup को म्यूकोलाइट और एम्ब्रोडिल आदि ब्रांड नेम से भी जाना जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में ambroxol syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ambroxol syrup की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, पेट में बेचैनी, त्वचा पर रैशेस और त्वचा पर खुजली हो सकती है। अगर आपको ambroxol syrup को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षण होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि ambroxol syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ambroxol syrup को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 2 साल से लेकर 5 साल के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलीलीटर सिरप को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं और 6 साल से लेकर 12 साल के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलीलीटर ambroxol syrup को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलीलीटर ambroxol syrup को दिन में 3 बार लेने की सलाह दे सकते हैं। ambroxol syrup की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको ambroxol syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि ambroxol syrup को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। बलगम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको ambroxol syrup के साथ साथ हर रोज दिन में 2 से लेकर 3 बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए और बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ambroxol syrup का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ambroxol syrup का सेवन करना सुरक्षित है या नहीं, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ambroxol syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ambroxol syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।